इस यूट्यूब चैनल पे सबका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं संस्कृत कक्षा दसवीं एनसीईआरटी चतुर्थ पाठ शिशु लालनम। स्टूडेंट्स, हमने इसके पहले जो तीन पाठ है वो एक्सप्लेन किए हैं, तो वो आप देख लीजिए। तो शिशु लालन लालनम इस पाठ में क्या दिया हुआ है तो यह हम परिचय करते हैं। प्रस्तुत पाठ कुंदमाला इति नाम्नो दिग्नाग विरचितस्य संस्कृतस्य प्रसिद्ध नाट्यग्रन्थस्य पंचमांकात् संपादनं कृत्वा संकलितोऽस्ति। अत्र नाटकांशे रामस्वपुत्रो लवकुशो सिंहासनम् आरोहितुम् इच्छति, किन्तु उभावपि सविनयं तं निवारयत। सिंहासनारूढ़ राम उभयो रूपलावण्यं दृष्ट्वा मुग्ध सन स्वक्रोडे क्रोडे गृहीति गृह्यति। पाठेऽस्मिन् शिशुवत्सलस्य मनोहारी वर्णनं विद्यते। प्रस्तुत पाठ संस्कृत वांग्मय के प्रसिद्ध नाटक कुंदमाला के पंचक अंक से संपादित कर लिया गया है। इसके रचयिता प्रसिद्ध नाटककार दिग्नाग है। इस नाटकांश में रामकुश और लवकुश को सिंहासन पर बिठाना चाहते हैं, किंतु वे दोनों अति शालीनतापूर्वक मना करते हैं। सिंहासनारूढ़ रामकुश और लव के सौंदर्य से आकृष्ट होकर उन्हें अपनी गोद में बैठा लेते हैं और आनंदित होते हैं। पाठ में शिशु स्नेह का अत्यंत मनोहरी वर्णन किया गया है। तो अब हम पाठ को शुरुआत करते हैं। सिंहासनस्थ राम तत प्रविशत विदूषकेनोपदिश्यमान मार्गो तापसौ कुशलौ। श्री राम सिंहासन पर बैठे हैं। उसके बाद विदूषक से उपदेश दिए जाते हुए, बातचीत करते हुए तपस्वी कुश और लव प्रवेश करते हैं। विदूषक इत इत आर्यो, विदूषक बोलता है, हे आर्यो, इधर से इधर से। कुशलौ रामस्य समीपम उपसृत्य प्रणम्य च अपि कुशलम महाराजस्य। और कुशलव राम के पास जाकर और प्रणाम करके, क्या महाराजा की कुशलता है? राम युष्म दर्शनात् कुशलमिव भवतो किं वयमत्र कुशल प्रश्नस्य भाजनम् एव न पुरा पुनरतिथि जनसमुचितस्य कंठाश्लेषस्य परिष्वज्य अहो हृदयग्राही स्पर्श आसनाधर्म आसनाधर्मोपवेशयति।
राम, तुम्हारे दर्शन से कुशल जैसा हूँ, क्या दोनों के कुशलता के प्रश्न का ही मैं यहाँ पात्र हूँ? फिर अतिथि के गले लगाने का औचित्य नहीं है। आलिंगन करके अरे हृदय को ले लेने, छू लेने वाला स्पर्श है। आधे सिंहासन पर बैठा लेते हैं। उभो राजासनम खल्वेतत् न युक्त मध्यासीतुम। वो दोनों निश्चय से यहाँ राजा का सिंहासन है, या हमारा बैठना उचित नहीं है। राम सव्यवधानम न चारित्रलोपाय तस्मादंक व्यवहित व्यवहित मध्यस्थताम सिंहासनाम अंकपवेश्यति। राम, रुकावट के साथ आचरण करना चरित्र के लोप का कारण नहीं होता, तो वृद्धन के गोद के समीप होने के कारण सिंहासन पर बैठो, गोद में बैठाते हैं। उभो अनिच्छा नाटयत राजन, अनिच्छा को प्रकट करते हैं महाराज। अलमति दक्षिणायन दाक्षिण्येन, तो वो बोलते हैं कि अधिक कुशलता न करे। राम अलमति शालीनतया, बहुत अधिक शालीनता शिष्टता न करे। भवती शिशुजनो भवती शिशुजनो वयोनुरोधाद गुणमहात् गुणो महत्तामपि लालनीयव व्रजति हिमरोपि बालभावात् पशुपति मस्तक केतकच्छदत्वम। तो फिर आगे बोला गया है कि बच्चा अपनी आयु के कारण से गुणों से महान लोगों के भी लालन के योग्य ही होता है। चंद्रमा भी बाल भाव की सुंदरता के कारण से शिवजी के मस्तक के केतकी के पुष्पों से बने जूड़े का रूप धारण कर लेता है। राम एष भवतो सौंदर्यावलोक जानितेन कौतूहलेन पृच्छामि क्षत्रियकुल पितामहयो सूर्यचंद्रयो को वा भवतोर्वंशस्य कर्ता। तो यह आप दोनों की सुंदरता को देखने से उत्पन्न कुतूहल के कारण पूछता हूँ, क्षत्रिय कुल के पितामह सूर्य अथवा चंद्रमा में कौन आपके वंश का करता है? लव, तो लव बोलता है भगवान, भगवान सहस्त्र दी सहस्त्रदधिति सहस्र दीधिति, तो भगवान सूर्य ऐसा वो बोलता है। लव राम कथमस्मत् समान मानी भिजनो संवृत्ते, तो कैसे हम दोनों एक समान कुल में पैदा होने वाले हो गए। विदूषक किम द्वयोरपेकमेव प्रतिवचनम, क्या दोनों का एक ही उत्तर है। लव भ्रातृरावावम सौंदर्यो, तो हम दोनों सगे भाई है। राम समरूप समरूप शरीर सन्निवेश वयसस्तु न किंचिदंतरम। तो राम बोला शरीर के बनावट एक जैसी है, आयु का भी कुछ अंतर नहीं है। लव आवाम यमलो, लव बोलता है कि हम दोनों जुड़वे हैं। राम संप्रति युज्यते किम नामधेयम, तो राम बोलता है अब ठीक है, क्या नाम है। लव आर्यस्य वंदनायाम लव इत्यात्मानं श्रावयामि कुशं निर्दिश्य आर्योपि गुरुचरण वंदन वंदनायाम। तो लव बोलता है कि आर्य की वंदना में लव इस प्रकार अपने आप को सुनाता हूँ। कुश को निर्देश करके आर्य भी गुरु चरणों की वंदना में है। कुश बोलता है अहम अपि कुश इत्यात्मान श्रावयामि, मैं भी कुश इस तरह अपने आप को सुनाता हूँ। राम अहो अहो उदात्तरम्य समुदाचार किम नामधेयो भवतोर्गुरु। लव को वो बोलते हैं, राम बोलते हैं अहो उदारतरम्य समुदाचार किम नामधेयो भवतो गुरु। अरे यह उदात्त और सुंदर आचरण है, आप दोनों के गुरु जी का क्या नाम है। कुश अहम अपि कुश इत्यात्मान श्रवयामि, मैंने कुश ऐसा सुना है। राम अहो उदारतम्य समुदाय किम नाम ध्येयो भगत गुरु। लव ननु भगवान वाल्मीकि, तो लव बोलता है कि निश्चय से ही भगवान वाल्मीकि है। राम किस संबंध से, केन संबंधेन। लव उपनयनोपदेशेन। राम बोलता है, लव बोलता है उपनयन यज्ञोपवीत जनेऊ के उपदेश के कारण से। राम अहमत्र भवतो अहमत्र भवतो जनकम नाम तो वेदितुमिच्छामि। राम बोलता है कि अरे महानता अहमत्र भवतो जनक मम नाम तो वेदितुमिच्छामि। तो लव बोलता है, मैं इनका नाम नहीं जानता हूँ, न कोई इस तपोवन में उनका नाम लेता है। राम, अहो महात्म्यम, अरे महानता। कुश, जानाम्यहम तस्य नामधेयम। कुश बोलता है, मैं उनका नाम जानता हूँ। राम, कथ्यताम, कहो। कुश, निर्दयी नाम निरनुक्रोशो नाम। निर्दयी नाम। राम, वयस्य अपूर्व खलु नामधेयम। तो और राम बोलता है, मित्र निश्चय से ही यह विचित्र नाम है। विदूषक, विचिन्त्य एव तावत् पृच्छामि निरनुक्रोश इति एक एवं भवति। तो ऐसे तो ऐसे ही पूछता हूँ, निर्दय निर्दयी यह कौन बोलता है? कुश, माँ। तो ये किसने बोला? अम्बा, मतलब माँ ने बोला। विदूषक क्या क्रोधित हो? विदूषक, एतयोर्यदि पितुर्निरुक्रोश इति नामधेयम् एतयोर्जननी तेनावमानिता निर्वासिता एतेन वचनेन दारको निर्भत्सयति। तो विदूषक बोलता है, क्या क्रोधित होकर ऐसा बोलती है अथवा स्वाभाविक रूप से बोलती है? कुश, यद्यावयोर्बालभावंजित किंचिद विनयं पश्यति तदा एवं अधिक्षिपति निरनुक्रोशस्य पुत्रो मा चापलम इति। तो यदि हम दोनों के बालपन से उत्पन्न कुछ उदंडता देखती है तो ऐसे फटकारती है, निर्दयी के पुत्रों चंचलता मत करो। विदूषक, एतयो यदि पितृनिक्रोश इति नामधेयम् एतयोर्जयन्ती तेनान्विता निर्वासिता एतेन वचनेन दारको निर्भत्सयति। राम, यदि हम दोनों के बालपन से उत्पन्न कुछ उदंडता देखती है तो ऐसे फटकारती है। विदूषक, इस दोनों के पिता निर्दयी नाम वाले हैं तो इनकी माता अनेक द्वारा अपमानित एवं निकाल दी गई है, अतः इस वचन से बच्चों को धमकाती है। राम, स्वगतम धिंग मामेव भूतम स तपस्विनी मत्कृतेन अपराधेन स्वापत्यमेवं मन्युगर्भे मन्युगर्भे रक्षेर निर्भत्सति। तो वो बोलती है, उसकी जो माँ है, राम बोलता है कि उसकी जो माँ है अपने मन में ऐसे हुए सीता को निकालने से मुझको धिक्कार है। वह तपस्विनी मुझसे किए गए अपराध से अपनी संतान को इस प्रकार क्रोध भरे शब्दों से धमकाती है और उनके नेत्रों से आंसू टपकते हैं। राम, अतिदीर्घ प्रवासोऽयं दारुणश्च विदु विदूषक मनावलोक जनन्तिकं कुतूहलन्विष्टो मातर्मनयोर्न मातो वेदितुमिच्छामि न युक्तं च स्वीगत स्वीगतमनुयुक्तो न विशेषस्तपोवने ततः कोत्राभ्युपाय। यह यात्रा बहुत लंबी है और कष्टदायी है। विदूषक को देखकर पर्दे के पीछे कौतूहलवश घिरे हुए इनकी माता को नाम से जानता हूँ और स्त्री के संबंधित कार्य उचित नहीं है, विशेषकर तपोवन में तो क्या यहाँ क्या उपाय है। विदूषक जनन्ति जनन्तिकम् अहं पुनः पृच्छामि। अहं पुनः पृच्छामि प्रकाशं कि नाम देवा यु युवयोर्जननी। तो विदूषक पर्दे के पीछे से फिर से पूछता है, तुम्हारी माता किस नाम वाली है? लव तस्य द्वै नामनी, उनके दो नाम है। विदूषक कथामिव, कैसे? लव तपोवनवासिनो देवीति नाम्न व्रूयन्ति भगवान वाल्मीकिर्वधूरिति। लव बोलता है तपोवन निवासी उनको देवी नाम से बुलाते हैं, भगवान वाल्मीकि बहू के नाम से। राम अपिच इतस्तावद वयस्य मुहूर्तमात्रम। मित्र, राम बोलते हैं मित्र तो और इधर भी थोड़ी देर के लिए। विदूषक उपसृत्य आज्ञापयतु भवान, पास जाकर महाराज आप आज्ञा दीजिए। राम अपि कुमारयो योरनयोरस्माकं च सर्वथा समरूप कुटुंब वृत्तांत। राम इन दोनों कुमारों का और मेरे परिवार का विवरण पूरी तरह समान है। ये इन, इतना समय हो गया रामायण के गाने का कार्य क्यों नहीं किया जा रहा है? इयती वेला संजाता रामायण गानस्य नियोग किमर्थं न विधीयतो? उभौ दोनों। राजन उपाध्याय दूतोस्मान त्वरयति। महाराज गुरुवर के दूत हमको जल्दी करने के लिए कह रहे हैं। राम मयापि सम्माननीय एवं मुनि नियोग तथा ही, मुझे भी गुरुवर का आदेश सम्माननीय मानने योग्य है, क्योंकि तथा ही वो उनका जो गुरु का आदेश है वो मानने योग्य है। भवन्तो गायन्तो कविरपि पुराणो व्रतनिधिर गिरां संदर्भोय प्रथममवतीर्ण वसुमतीं कथा चेयं श्लाघ्या सरसीरुहराभयस्य नियतं पुनाति श्रोतारं रमयति च सोऽयं परिकर। तो राम बोलते हैं, आप दोनों के द्वारा गाया जाने वाला यह विवरण अति वयोवृद्ध व्रतों के सागर कवि विद्वान भगवान वाल्मीकि की रचना है। इसकी वाणी धरती पर प्रथम बार उतरी है। यह कथा भगवान कमल नाभि विष्णु से संबंधित है। इस तरह निश्चय से यह संयोग श्रोताओं को पवित्र व आनंदित करता है। वयस्य अपूर्वोऽयं मानवाना सरस्वत्यवतारं तदहं तदहं सुवृज्ज सुहृज्जनसाधारणं श्रोतुमिच्छामि सन्निधीयन्ता सभासद। प्रेष्यतामस्मदधिकं सौमित्रि। अहमप्येतयोचिरासन परिखेदं विहरणं कृत्वा अपनयामि इति निष्क्रांता सर्वे। हे मित्र, यह मनुष्य में सरस्वती के अवतार अनोखे हैं, तो मैं साधारण हृदयशील लोग की तरह सुनता हूँ, सुनना चाहता हूँ। सभासद शांत हो, लक्ष्मण को हमारे पास भेज दो। मैं भी इन दोनों के साम, सामने बहुत देर से आसन पर बैठने से दुख को घूम करके हटा रहा हूँ। इस प्रकार से सब निकल गए। तो स्टूडेंट्स, हमने ये शिशु लालनम, ये जो संवाद था वो लव कुश राम इनके बीच का, वो हमने पढ़ लिया कि वो लव कुश वो कैसे आते हैं, वो कैसे शालीन है, वो कितने जो राजा होता है उनका कितने उसका सम्मान करते हैं, और राजा भी उनके जो गुण होते हैं उनकी शालीनता, चारित्र शालीनता देखकर उनको पहले ही पूरी उनकी पहचान होने के पहले ही अपने सिंहासन पर अपनी गोद पे उसको बिठा लेता है। तो उसकी चारित्र शालीनता गुण ये इनकी परख हो जाती है। और बाद में राम को पता चल, चलता है कि ये कौन है, ये दूसरे कोई नहीं लेकिन वो मेरे ही बेटे हैं। तो उसे पता चलता है, तब उस उसका मन दुखी हो जाता है। तो स्टूडेंट्स, हमने ये पाठ शिशु लालनम पढ़ लिया है। मुझे लगता है ये आपको पसंद आया ही होगा। तो आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें। आपने वीडियो देखा इसलिए आपके बहुत बहुत आभार है। हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।